नमस्कार, सलाम। नए साल 2023 में चुनाव चक्र के इस पहले एपिसोड में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। 2023 नौ राज्यों के चुनाव लेकर हमारे सामने आ रहा है, जिसके नतीजे बहुत कुछ 2024 का भी सुराग दे जाएँगे। दरअसल इन नौ राज्यों में उत्तर भारत के भी राज्य हैं और उत्तर पूर्व भारत के भी और दक्षिण भारत के भी। इनमें भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी पार्टियों की सरकार भी है, तो गैर भाजपा दलों यानी कांग्रेस और अन्य की भी। यही वजह है कि 2022 की तरह या शायद उससे भी ज्यादा ये चुनाव महत्वपूर्ण है। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। सबसे पहले आपको बताते हैं कि जिन राज्यों में 2023 में चुनाव होने जा रहे हैं, इनमें नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर भारत या कहें पूर्वोत्तर के चार राज्य हैं। ये हैं त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड और मिज़ोरम। दक्षिण भारत के दो राज्य हैं, कर्नाटक और तेलंगाना। और उत्तर भारत के तीन राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। यानी इन चुनाव में देश के सभी महत्वपूर्ण हिस्से और आबादी कवर होगी। अब आपको बताते हैं कि इन राज्यों में मौजूदा समय यानी वर्तमान में किसकी सरकारें हैं। इससे आपके सामने साफ हो जाएगा कि ये नौ राज्य कैसे 2024 की पटकथा लिख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अगले महीने फरवरी मार्च तक संपन्न हो जाने वाले चुनावों की। फरवरी मार्च में जिन तीन राज्यों में चुनाव प्रक्रिया पूरी हो जानी है, यानी जिनके लिए इसी जनवरी महीने में चुनावी जंग शुरू हो गई है, ये तीन राज्य हैं पूर्वोत्तर के त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड। पूर्वोत्तर के चौथा राज्य मिज़ोरम के चुनाव नवंबर तक होंगे, यानी उसकी विधानसभा का कार्यकाल नवंबर तक है। तो अभी जिन तीन राज्यों के चुनाव के लिए गहमागहमी शुरू हो गई है, यह है त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड। त्रिपुरा में सरकार है भाजपा की और उसके साथ है आईपीएफटी यानी indigenous people front of Tripura. मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर माणिक साहा। त्रिपुरा में विधानसभा की कुल 60 सीटें हैं। आपको दिखाते हैं 2018 की सीटों का गणित। 2018 के चुनाव में बीजेपी को यहां 60 में से 36 सीटें मिली, यानी पूर्ण बहुमत। सीपीएम जो बीजेपी से पहले सत्ता में थी, वो केवल 16 सीटों पर सिमट गई।
आईपीएफटी को मिली आठ सीटें। वोट शेयर भी आपको बता दें, बीजेपी के हिस्से चवालीस फ़ीसदी से कुछ ज़्यादा वोट आए तो सीपीएम के खाते में तैंतालीस फ़ीसदी से कुछ कम वोट आए। इस बार भी बीजेपी किसी भी तरह अपनी सरकार बचाने पर आमादा है। वाम मोर्चा उसके सामने बड़ी चुनौती है। शायद यही वजह है कि देश के गृह मंत्री अमित शाह त्रिपुरा की धरती से राम मंदिर की तारीख का ऐलान करते हैं। इस तरह पूर्वोत्तर में भी बीजेपी ये चुनाव मंदिर और हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर लड़ना चाहती है, ये साफ हो गया है। अब चलते हैं मेघालय। त्रिपुरा की ही तरह इसी फरवरी मार्च तक मेघालय में भी नई सरकार का गठन हो जाना है। मेघालय में भी सत्ता में भारतीय जनता पार्टी भागीदार है। यहां गठबंधन सरकार है। इसमें चार दल हैं, एनपीईपी यानी National People's Party of India, UDP यानी यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी, पीडीएफ यानी पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट और भाजपा। दिलचस्प यह है कि यहां बीजेपी केवल दो सीटें जीतकर सत्ता में भागीदार है और 21 सीटें जीतकर कांग्रेस सत्ता से दूर, बिल्कुल मणिपुर की तर्ज पर। इस पर हम आगे के एपिसोड में विस्तार से चर्चा करेंगे। मेघालय में मुख्यमंत्री हैं एनपीईपी के कोनराड संगमा जी। मेघालय में भी 2018 में सीटों का बंटवारा कैसे हुआ ये जान लीजिए। मेघालय में भी 60 सीटें हैं। यहां कांग्रेस को सबसे ज्यादा 21 सीटें मिली और वोट करीब 29 फीसदी मिला। बीजेपी को यहां महज दो सीटें मिली और वोट शेयर हाथ आया 10 फीसदी से कम। इनके अलावा एनपीईपी को मिली 19 सीटें और वोट, वोट शेयर रहा 20 फीसदी से ज्यादा। इसके अलावा अन्य दलों की स्थिति भी आप इस चार्ट में देख सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट का तीसरा राज्य है नागालैंड, जहां भी इसी दौरान चुनाव होने हैं। यहां भी भाजपा सत्ता में भागीदार है। जी हां, नागालैंड में एनडीपीएफ यानी नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी और भाजपा की मिलीजुली सरकार है। यहां भी 2018 में किस दल को कितनी सीटें मिली यह जान लीजिए। नागालैंड में 60 सीटें हैं। यहां सबसे बड़ा अकेला दल है एनपीएफ यानी नगा पीपल्स फ्रंट। उसे यहां 26 सीटें मिली और वोट शेयर हाथ आया करीब उनतालीस फीसदी। एनडीपीएफ को यहां 17 सीटें मिली और वोट शेयर रहा 25 फीसदी से ज्यादा। और बीजेपी को 12 सीटें मिली हैं और वोट शेयर है 15 फीसदी से कुछ ज्यादा।
अन्य दलों की स्थिति भी आप चार्ट में देख सकते हैं। आपने देखा कि 60 सदस्यीय विधानसभा में सबसे ज्यादा सीटें पाई एनपीएफ ने, लेकिन सरकार बनी एनडीपीएफ और बीजेपी की। और अब यहां संख्या गणित भी बदल गया है। एनपीएफ के कई विधायक एनडीपीएफ में शामिल हो गए हैं, यानी यहां भी जनादेश के विपरीत ही सरकार चल रही है। अब चलते हैं सर्दियों से गर्मियों की तरफ, यानी फरवरी मार्च से मई की तरफ और पूर्वोत्तर से दक्षिण भारत की तरफ। जी हां, मई में दक्षिण भारत के अहम राज्य कर्नाटक में चुनाव होने जा रहे हैं, जिसे भाजपा ने गुजरात के बाद हिंदुत्व की नई प्रयोगशाला बना रखा है। यही वजह है कि पूरे देश की निगाहें इस राज्य पर हैं और यहां काफी हाई वोल्टेज चुनाव होने जा रहे हैं। यहां 2018 में बहुमत में न आने के बावजूद राज्यपाल ने बीजेपी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, लेकिन अंत समय तक बीजेपी के बीएस येदियुरप्पा बहुमत नहीं जुटा पाए और इस्तीफा देना पड़ा। इसके बाद मई 2018 में ही कांग्रेस और जेडीएस यानी जनता दल सेकुलर ने मिलकर सरकार बनाई। मुख्यमंत्री बने जेडीएस के एचडी कुमारस्वामी। लेकिन ये सरकार भी ज्यादा दिन नहीं चल पाई और जुलाई 2019 में फिर भाजपा सत्ता में आ गई। तब से ही और खासकर 2022 से यहां हिंदुत्व की एक ऐसी लहर चलाई जा रही है कि अब हर बात पर हिंदू मुस्लिम किया जा रहा है, चाहे वो हिजाब का मामला हो या कोई और। यहां लोगों को हर दिन नफरत और घृणा पर आधारित कोई ना कोई मुद्दा थमा दिया जाता है। इसके अलावा अब तो महाराष्ट्र के साथ सीमा विवाद भी शुरू हो गया है और ये सब सरकार और सत्तारूढ़ दल के स्तर पर हो रहा है। इस समय राज्य की कमान बीजेपी के बसवराज बोम्मई के पास है। यहां भी 2018 की सीटों का गणित देख लेते हैं। हालांकि अब यहां नजारा बदल चुका है। 224 सीटों वाले राज्य कर्नाटक में 2018 में हुए चुनाव में बीजेपी सबसे बड़ा दल बनकर उभरी, लेकिन बहुमत से दूर रही। बीजेपी को कुल सीटें मिली 104, जबकि कांग्रेस के हिस्से में आई 80 सीटें और जेडीएस ने जीती सैंतीस सीटें। वोट शेयर देखें तो कांग्रेस ने बीजेपी से कम सीटें पाने के बावजूद ज्यादा वोट पाए। बीजेपी को 36 फीसदी से ज्यादा वोट मिले तो कांग्रेस ने 38 फीसदी से ज्यादा वोट पाए। जेडीएस के हिस्से में 18 फीसदी से ज्यादा वोट आए। कांग्रेस और जेडीएस के मिलने पर करीब सत्तावन फीसदी वोट शेयर हो जाता है, लेकिन आज ये दोनों दल सत्ता से बाहर हैं।
अब आने वाले चुनाव में देखिए क्या होता है। तो साथियों, हमने आपको फरवरी, मार्च और मई तक होने वाले चार राज्यों त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड और कर्नाटक का हाल बताया। साल के अंत में यानी नवंबर, दिसंबर 2023 में उत्तर भारत, दक्षिण भारत और पूर्वोत्तर तीनों इलाकों में अहम पाँच राज्यों में चुनाव होंगे। इनमें है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मिज़ोरम और तेलंगाना। इन चुनाव में भाजपा के साथ कांग्रेस का भी बहुत कुछ दांव पर लगा है, तो इन पर बात हम अगले एपिसोड में करेंगे। कुल मिलाकर 2023 चुनावी गहमा-गहमी का साल होगा और 2024 में होने वाले आम चुनाव यानी लोकसभा के चुनाव तो होने ही हैं। इसलिए 2023 बहुत कुछ 2024 को दिशा देगा। हालाँकि यह भी सच है कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में अलग-अलग मुद्दे हावी रहते हैं, पैटर्न अलग रहता है वोटिंग का। लेकिन आजकल जैसे हर चुनाव आम चुनाव की तरह लड़ा जा रहा है, लोकसभा चुनाव की तरह लड़ा जा रहा है, उसे देखते हुए कहा जा सकता है कि इन राज्यों में किन की सरकार आती है, किन की सरकार जाती है, उससे जनता के मूड का काफ़ी कुछ अनुमान किया जा सकता है। हमने आपको पहले ही बताया कि किस तरह त्रिपुरा जाकर गृहमंत्री राम मंदिर की तारीख का ऐलान करते हैं और ललकारते हुए कहते हैं कि 1 जनवरी 2024 को राम मंदिर का उद्घाटन हो जाएगा, यानी कपाट खुल जाएंगे। तो तय मानिए कि 2023 के चुनाव 2024 के चुनाव की पटकथा लिखेंगे। इसके अलावा भी हर राज्य के चुनाव नतीजों का अपना एक संदेश तो होता ही है। हम लगातार चुनाव का हाल आपके साथ साझा करेंगे, तो हमसे जुड़े रहिए, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। हमारी पत्रकारिता को इसी तरह समर्थन और सहयोग देते रहिए। सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल, हमारी वेबसाइट पढ़िए और पढ़ाइए। शुक्रिया, धन्यवाद।